ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, Money9 की खास पेशकश Money Central में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं विपुल सिंह। आपकी जेब से लेकर के देश की अर्थव्यवस्था तक पर असर डालने वाली तमाम खबरें लेकर के हम हाजिर हैं और खबरों के विश्लेषण के लिए आपकी जेब पर क्या असर होगा, देश की अर्थव्यवस्था पर क्या असर होगा, ये बताने के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार पवन कुमार जी। पवन जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस चर्चा में शामिल होने जी।
जी नमस्कार।
पवन जी के साथ खबरों का विश्लेषण शुरू करें, खबरों को बताना शुरू करें, उससे पहले आपको ये बता देते हैं कि आज के Money Central में हम किन किन महत्वपूर्ण खबरों पर चर्चा करने वाले हैं, किन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर विस्तार से बातचीत होगी। नजर डालते हैं ऑन the show पर। ऑन the show में सबसे पहले बात कर लेंगे कि बीमा खरीदने वालों को आखिर में आयुष्मान क्यों नहीं, इस पर डिटेल में बातचीत होगी। बहुत सारी चीज़ें बदली हैं और उस बदलाव का क्या कुछ फ़ायदा आपको होगा, आपके परिवार को होगा, विस्तारपूर्वक चर्चा होगी। भारत के साथ व्यापार को रिव्यू करेगा बांग्लादेश। बांग्लादेश के अंदर स्थितियां जिस तरीके से बदलती हुई पिछले कुछ दिनों के अंदर दिखाई दी हैं, इससे भारत और बांग्लादेश के व्यापार पर क्या कुछ असर पड़ सकता है और क्या कुछ नया डेवलपमेंट है, अपडेट है, डिटेल में बातचीत होगी। इलेक्ट्रिक गाड़ियों के लिए नई योजना क्यों लानी पड़ी है, कल कैबिनेट की तरफ से बड़े फैसले लिए गए सरकार की तरफ से, क्या कुछ वो फैसले हैं और आखिर में इसकी जरूरत क्यों पड़ी, इस पर भी हम करेंगे डिटेल में चर्चा। सैमसंग क्यों कर रहा है भारत में छटनी, छटनी का दौर लगातार Money Central में हम बातचीत करते रहे हैं और अब एक और नई कंपनी, दिग्गज कंपनी की तरफ से छटनी की जा रही है, इसके क्या कुछ असर होंगे, इस पर करेंगे बातचीत। चीन से स्टील इंपोर्ट पर सख्ती क्यों की गई है और इसका भारतीय कंपनियों पर क्या कुछ असर होगा, शेयर बाजार के लिहाज से भी क्या मायने हैं, इस पर भी करेंगे बातचीत। और कैसे बढ़ी है spicejet की मुश्किल। एविएशन सेक्टर पे लगातार हम पिछले कुछ दिन से लगातार बातचीत कर रहे हैं, आज क्या कुछ अपडेट है आपको बताएंगे विस्तारपूर्वक, खासतौर से spicejet को लेकर के। लेकिन शुरुआत करेंगे आज की महत्वपूर्ण खबर ayushman yojna के साथ। केंद्र सरकार ने ayushman yojna का दायरा बढ़ा दिया है। अब 70 साल से ऊपर उम्र वाले सभी लोग इस दायरे में आएंगे। अभी तक कम आय वर्ग वाले लगभग 50 करोड़ लोग ayushman yojna के दायरे में थे, लेकिन सरकार की तरफ से दायरा बढ़ाए जाने के बाद अतिरिक्त करीब 6 करोड़ लोग इसमें शामिल हो गए हैं। बुधवार को केंद्रीय कैबिनेट ने ayushman yojna का दायरा बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। सरकार ने ayushman yojna का दायरा ऐसे समय पर बढ़ाया है जब हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पर जीएसटी घटाने को लेकर के फैसला नहीं हुआ है। सोमवार को हुई जीएसटी काउंसिल की बैठक में ये तय होना था कि हेल्थ और लाइफ इंश्योरेंस पर जीएसटी की 18% दर को या तो घटाया जाए या फिर खत्म किया जाए, लेकिन बैठक में यह फैसला नहीं हो पाया। और कल के Money Central में हमने इस बारे में बातचीत की थी काफ़ी डिटेल में, और तब पवन जी ने हमको बताया था कि इस पर पूरी तरीके से ज़ीरो होगा ऐसा संभव नहीं है, तुरंत कोई बदलाव होगा ये भी संभव नहीं है, लेकिन हाँ आगे चल करके कमी हो सकती है, वो कितनी होगी वो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन ये जो डेवलपमेंट हुआ है सर, ये जो कंपनसेशन हुआ है, इसे कैसे देख रहे हैं? बहुत लोगों के मन में आशाएं थी कि शायद जीएसटी कम होगी, वो नहीं हुआ, लेकिन जो 70 साल के उम्र के लोगों को को ayushman yojna के दायरे में लाया गया है, इसे कितना बड़ा कदम मानते हैं, क्योंकि हर परिवार में कोई ना कोई बुजुर्ग है और उनके लिए इंश्योरेंस लेना बड़ा मुश्किल है।
विपुल, ये बड़ा कदम है, बड़ा कदम इस सेंस में बोलेंगे, जैसे देखिए जैसे जैसे पॉपुलेशन एज कर रही है उसका खर्चा बढ़ रहा है। इस देश में वैसे ही आप देखेंगे जो पैलिएटिव केयर है वो एक बड़ी मुश्किलों में है। ऐसे में जो साठ साल के ऊपर जो बुज़ुर्ग हैं उसके उसके लिए अगर ये ये योजना उसको उसको एक्सटेंड किया गया, उसका एक्सपेंशन किया गया है, तो ये स्वागत योग्य कदम है। और एक बड़ी बड़ी भारी तादाद आप देखेंगे छः करोड़ लोग इसके इसके दायरे में आए हैं।
जी, एक ये बात आपकी कंटिन्यू रखें, लेकिन एक छोटा सा हमारे दर्शकों को अगर आप समझा दें पैलेटिव केयर होती क्या, क्योंकि बहुत सारे दर्शक हो सकता है ना समझते।
भारतीय जी जी वो इसके साथ जुड़ा हुआ विषय है। पैलिएटिव केयर आप उसको बोलते हैं जिसमें जो जो बुज़ुर्ग लोग हैं उनके उनको केयर।
ओ।
हिंदुस्तान में दरअसल पैलिएटिव केयर का इतना ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं, केवल आप केरला को छोड़ दीजिएगा तो।
हम्म,
तो पैलिएटिव केयर का मतलब जो बड़े बुज़ुर्ग हैं जो बिल्कुल लाचार हैं, उनको उनकी देख रेख करना, उसको पैलिएटिव केयर कहते हैं। तो हम उसको जोड़ के इसलिए देख रहे थे क्योंकि जो एजिंग पॉपुलेशन है जो एक एज के ब्रैकेट में चली गई, उसका उसके लिए उसका उसका एक्सपेंसेस हेल्थ पे उसका उसका जो एक्सपेंसेस है वो हेल्थ के हेल्थ का जो कॉस्ट है वो ज़्यादा बढ़ जाता है, बार बार हॉस्पिटल जाना पड़ता है, इलाज है, मेडिसिन है, तो तरह तरह की दिक्कतें उसमें आती है।
हाँ जी जी,
तो उसमें इतना बड़ा रिलीफ, ये देखिए ये जो फैसला हुआ है ये ये भारतीय जनता पार्टी के मैनिफेस्टो का हिस्सा है। वो ये बोल के आए थे, उसके पहले वो एक साल से संकेत दे रहे थे कि साहब ये जो ayushman yojna है इसका दायरा हम इसको इसको बढ़ाएंगे।
बढ़ाएंगे।
ऐसे में इसके बढ़ने से काफ़ी हद तक फ़ायदा होगा एक उस एज पॉपुलेशन को, और ये उसको ये इसमें वो भी उस दायरे में आएंगे जो अब तक जिनके ऊपर बाकी बंदिशें थी, जिसमें इनकम टैक्स और बाकी बाकी और कंडीशंस हैं।
कंडीशन
सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि <clears throat> जो अभी तक इसके इस इसके बाहर थे, ज़्यादा खर्चा उनको हो रहा था, अब उसका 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 खर्चा सरकार देगी। लेकिन मैं मैं आपको दूसरी बात ये कहता हूँ, हेल्थ एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे सरकार को और ज़्यादा ध्यान दिए जाने की ज़रूरत है, चाहे आप इंश्योरेंस कह लीजिए या हॉस्पिटल में उनका केयर कह लीजिए या हॉस्पिटल में जो उनका कॉस्ट आता है वो कह लीजिए। सरकारी में तो चलिए फिर भी आता है, जो प्राइवेट 48% इस देश में जो आबादी है वो उसको बोलते हैं आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस, वो अपना खर्चा अपने हिसाब से करते हैं।
बिल्कुल।
तो ऑलमोस्ट 50% इस देश में ऐसे लोग हैं जो अपना हेल्थ का खर्चा खुद करते हैं। तो इसको कैसे कैसे ठीक करेंगे? इसको ठीक करेंगे न केवल आप इंश्योरेंस देके। हमारा ये मानना है कि जो इंश्योरेंस के अलावा आपको जिस बात पे ध्यान देना चाहिए वो कि एक तो हेल्थ के एक्सपेंसेस जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में है उसमें एक तो उस पर थोड़ी लगाम लगाई जाए, उसको कैसे रेगुलेट करेंगे वो देख लीजिए। उसके अलावा हेल्थ इंश्योरेंस को और कैसे बेहतर कर पाइएगा वो देख लीजिए। तो ये जो ayushman yojana है ये एक हद तक काफ़ी एक सर्टेन पॉपुलेशन को पहुंचाएगा फ़ायदा, लेकिन ये इतनी बड़ी आबादी में इतनी छोटी आबादी बहुत कम है, बावजूद इसके इसका स्वागत है, लेकिन इसको और ज़्यादा कैसे बेहतर किया जाए, अभी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है हेल्थ इंश्योरेंस के सेक्टर में, जहाँ मेडिकल में।
फायदा। और बिल्कुल, और भारत जैसा देश जहाँ पर कि वैसे भी बीमा जो है अभी बहुत कम फीसद लोगों तक लोग अफोर्ड कर पा रहे हैं या फिर लेते नहीं हैं या लापरवाही करते हैं, जो कि जिस तरीके से आपने बताया कि निजी जो है अस्पतालों में महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है, तो आम जनता मिडिल क्लास के लिए खासतौर से बड़ा मुश्किल हो रहा है इलाज कराना।
आप एक रफ आइडिया होगा, मुझे लगता है कि फोर परसेंट से कम ऐसे लोग हैं जो पूरी जीडीपी का देखेंगे तो जो इंश्योर्ड हैं, पूरी दुनिया का one of the one of the lowest है। हमको करने की क्या ज़रूरत है कि आप एक तो अवेयरनेस दीजिए, इंश्योर। अच्छा, दूसरा जो एक और चीज़ देखने को है इस देश में, आप देखेंगे क्लेम क्लेम रिजेक्शन है। क्लेम रिजेक्शन ऐसी चीज़ जिससे लोग बड़े घबराते हैं, कोई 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 पंगा हो जाएगा, कोई उसमें झंझट हो जाएगा, हॉस्पिटल में जो थर्ड पार्टी है वो आपको दिक्कत करेगी तो आपका बिल का सेटलमेंट नहीं होगा।
हम्म, ये बड़ा बहुत बड़ा
ये सब चीज़ें देखने की ज़रूरत है। लेकिन ओवरऑल हेल्थ इंश्योरेंस आयुष्मान देखिए एक पार्ट है, आयुष्मान गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, लेकिन उसके अलावा जो बाकी जो बड़ा सेक्टर है वो और बाकी हेल्थ इंश्योरेंस कंपनियां उस सेक्टर में काम कर रही हैं, उसको कैसे आप इवनली डिस्ट्रीब्यूट करिएगा, उसको मैक्सिमम लोगों तक कैसे पहुंचाएगा, उस पर काम करने की ज़रूरत है। तो ये एक रिलीफ है, लेकिन इसको और ज़्यादा लार्जर कैनवास पे कैसे ले जाएंगे वो सरकार के लिए बड़ा चैलेंज है इस देश में।
बड़ा चैलेंज है। तो निश्चित रूप से बड़ी राहत है, खासतौर से सत्तर साल से उम्र के जो ज़्यादा लोग होते हैं उनके लिए इंश्योरेंस एक तो जल्दी इंश्योरेंस कंपनियां देती नहीं हैं, देती हैं तो प्रीमियम इतना ज़्यादा होता है कि ज़्यादातर लोग उसे अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। तो एक वेलकम कदम है, लेकिन अभी भी महज चार फीसद लोगों के पास बीमा अवेलेबल है। इसको किस तरीके से इतनी बड़ी आबादी तक पहुंचाया जाए, इसके लिए बहुत सारे कदम उठाने की आवश्यकता है, जैसा पवन जी बता रहे थे। इस बीच बांग्लादेश में बनी अंतरिम सरकार की तरफ से भारत के साथ द्विपक्षीय व्यापार को रिव्यू किया जा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व वाली अंतरिम सरकार अडानी पावर की डील के रिव्यू के साथ इसकी शुरुआत कर सकती है। रिपोर्ट में अंतरिम सरकार के सदस्य के हवाले से यह कहा गया कि अडानी पावर के साथ हुए समझौतों की शर्तों को रिव्यू किया जाएगा। अदानी पावर ने 2017 में बांग्लादेश की सरकार के साथ 25 साल के लिए बिजली सप्लाई की डील की थी। इस डील के तहत अदानी पावर के झारखंड में स्थित पावर प्लांट से बिजली की सप्लाई बांग्लादेश को की जाती है। बांग्लादेश को आखिर में ये रिव्यू करने की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्या वहाँ पर एक तो अदानी पावर का निश्चित रूप से एक बड़ी देनदारी जो है बांग्लादेश सरकार को के ऊपर बाकी है। लेकिन जो हाल फिलहाल में घटनाक्रम हुए हैं, खासतौर से माइनॉरिटीज़ के ऊपर जिस तरीके से अटैक हुए हैं, उस पर यहाँ पर जिस तरीके का रिएक्शन हुआ है, क्या यहाँ से बढ़ता हुआ दबाव था या और क्या कारण देख रहे हैं, ये इसकी ये समीक्षा करने की आवश्यकता
देखिए, बांग्लादेश बांग्लादेश और हिंदुस्तान का जो भी दायरा है उसको दो तीन सेगमेंट्स सेगमेंट्स में आप रखिए।
हिस्सों में बांटना होगा।
सबसे पहले यह है कि ये उनकी अपनी इंटरनल प्रॉब्लम है। इंटरनल प्रॉब्लम है, उसमें आप कहते हैं कि साहब हिंदुस्तानी बिजनेस को हम रिव्यू करेंगे। ये कैसे बात आई? ये बात तब आई जब वहाँ के इंटरनल पॉलिटिशियंस ने और बाकी सूत्रों ने कहना शुरू किया कि साहब ऐसा है कि जो अडानी पावर बेच रहा है उसको ज़्यादा कीमत पर सरकार ने, उस समय की सरकार ने उसको एक्सेप्ट किया था। तो आप इस पर बात कर सकते हैं। कंपनियों, अडानी का पैसा नहीं दे रहे हैं, अडानी के बारे में आप दस तरह की बातें देश में कर लीजिए, लेकिन साहब जिसका पैसा ले, जिसका जो जिससे पावर खरीद रहे हैं, क्या उसको पैसा नहीं देंगे आप? क्या मुफ्त में मुफ्त में नहीं आप लेंगे? मतलब कुछ ये क्या क्या चल रहा है?
बिल्कुल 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 सही बात।
तो पैसा तो आपको देना पड़ेगा। अब पहले भी एक आध बार पावर उनका ब्लैकआउट हो चुका है, पहले भी पावर रोका जा चुका है, दोबारा ज़रूरत ऐसी ना पड़े, इससे बेहतर है कि इसके पहले सरकार उसके लिए कुछ करे। लेकिन उसके पहले अगर आप दबाव बनाने के लिए, आप एक पॉलिटिकल मनूवरिंग के लिए इस तरह का जेस्चर आप देना चाहते हैं तो आप दीजिए। लेकिन हम सिर्फ ये कह रहे हैं, तो जब आप रिव्यू करेंगे बिजनेस को तो भारत सरकार के पास भी रिव्यू करने के बहुत ढेर सारे रास्ते हैं, बल्कि हमारे पास उसका ज़्यादा स्कोप है। आप वहाँ पे आप, उस देश में हिंदू मारे गए, आप बैठे रहे, आपने क्या किया? वहाँ पे एक हज़ार घर जलाए गए, वहाँ पे मौतें हुई, वहाँ पे लोगों के साथ अत्याचार किया गया, आप चुपचाप उस पर बैठे रहे। तो आप बिजनेस रिव्यू करेंगे, बिजनेस रिव्यू करके कोई दबाव डालना चाहते हैं यहाँ की सरकार पे, तो देखिए जहाँ तक बांग्लादेश से हमारे संबंध है, बाकी और दुनिया भर की कंपनियाँ हमारी वहाँ काम कर रही हैं। वहाँ पे न्यूक्लियर प्लांट बनाया जा रहा है जिसमें आप देखेंगे हिंदुस्तान के लोग काम कर रहे हैं, हिंदुस्तान की कंपनियां काम कर रही हैं। यहाँ के आपको हीरो मोटोकॉर्प वहाँ काम करता है, टेक्समैको काम करता है, रेलवे की दो कंपनियाँ वहाँ काम कर रही हैं, एनएचपीसी काम कर रहा है।
बिल्कुल।
हमारे यहाँ से आ, क्या बोलते हैं आप, फरक्का से बिजली की सप्लाई होती है, त्रिपुरा से बिजली की सप्लाई होती है।
पिडिलाइट है,
देखिए उनका डिपेंडेंस हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा है। तेरह बिलियन का ट्रेड है हमारा, तेरह बिलियन के ट्रेड में ग्यारह बिलियन वो हमें हम हमसे खरीद रहे हैं और हम उनसे दो बिलियन खरीद, हम बहुत ट्रेड डेफिसिट जो है वो हमारा उनके उसमें है।
खरीद रहे हैं।
लेकिन सिर्फ मैं ये कह रहा हूँ कि इसमें एक बिजनेस डील को आप बिजनेस रिव्यू करेंगे तो आप रिव्यू कर सकते हैं, ऐसे सरकारें करती रही हैं। आपको याद होगा जैसे जैसे मालदीव की सरकार ने एक बार रिव्यू किया जिसमें जीएमआर का ठेका कैंसिल हो गया था, जीएमआर को जो कॉन्ट्रैक्ट दिया था वो कैंसिल हो गया था। आप जब बिजनेस रूल्स के तहत ये काम करते हैं तो ये काम आप कर सकते हैं, आपके पास उसका पूरा अधिकार है। लेकिन केवल दबाव बनाने के लिए आप 500 मिलियन डॉलर का पैसा बकाया है अडानी का, आप इस नाम पर कहेंगे कि सर हम सब आपको पैसा नहीं देंगे, आपका आपको खरीद तो रहे हैं, ये सारा जो बिजली देख रहे हैं आप, ये बिहार में गोड्डा के प्लांट से सप्लाई किया जाता है।
और आप कहेंगे कि साहब बिजली तो लेंगे लेकिन हम पैसा नहीं देंगे, तो ये कौन सा रिव्यू होगा? तो आप करिए रिव्यू, भारत सरकार भी करेगी रिव्यू जब जरूरत पड़ेगी तो।
तो ये ये मतलब मान के चले कि दबाव में बांग्लादेश आ सकता है। और अगर अगर भारत की तरफ से ये जो आपने एनएचपीसी, अदानी पावर और बाकी प्लांट्स के नाम लिए, अगर यहाँ से ये कहा जाता है कि जब तक आप पैसे नहीं देते हम बिजली नहीं देंगे,
नहीं, किसी को कहने की ज़रूरत नहीं है। जो बिजली सप्लायर हैं वो उनके हाथ में, वो कहेंगे कि साहब हम कल से कल से बंद कर देंगे, कल से लीवर डाउन है,
क्या स्थिति होगी बांग्लादेश की? फिर फिर बांग्लादेश की क्या स्थिति होगी?
वो बांग्लादेश समझेंगे।
हम्म,
मैं कह रहा हूँ जब आप वहाँ पे आप, आप तमाम तरह के अत्याचार करते रहिए, आपने एक न सुनी, आठ दस दिन तक लगातार बेलगाम घूमते रहे लोग, इतने हिंदू लोग मारे गए, इतने हिंदुओं पर अत्याचार हुआ, उस पर आप चुपचाप बैठे रहे। अब आप देखिए क्या है, इंटरनेशनल रिलेशंस में डिप्लोमेसी बहुत मैटर करती है। उसमें आप बॉडी लैंग्वेज बदलते हैं, आप लैंग्वेज बदलते हैं, आपका वाक्य विन्यास बदलता है, उस वही तरह की चीज़ें एक दूसरे पर दबाव डालने के लिए, रिलेशनशिप को बेहतर करने के लिए, कई बार उसको बदतर करने के लिए किए जाते हैं। तो जो ये कह रहे हैं कि साहब हम बिजनेस रिव्यू करेंगे, इसमें मैं मेरे जैसा आदमी इसमें कुछ खास नहीं देखता है। बिजनेस रिव्यू के नाम पे आप किसी कंपनी से आप ऐसे आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया नहीं करवा सकते आप।
ठीक है। एक छोटा सवाल जो कि बिजनेस से इतर है कि बहुत लोगों का ये मानना था, हालांकि ये, ये व्यापार समझौते और उसके साथ क्या रिव्यू करेंगे उससे, बहुत लोगों का मानना था कि जो कुछ घटनाक्रम बांग्लादेश में घटा, भारत सरकार की तरफ से उस तरह का स्ट्रांग मैसेज या रिप्लाई नहीं दिया गया। क्या इससे आप सहमत हैं या सहमत हैं या आपको लगता है कि बैकडोर डिप्लोमेसी चलती है?
देखिए, एक बात एक एक बात एक बात बड़ी ईमानदारी से विपुल कबूल की जानी चाहिए आपके द्वारा भी और हमारे द्वारा भी। देखिए क्या है कि <clears throat> हम लोग यहाँ जिस बात पे बात कर रहे हैं, हम लोग बिजनेस पे बात कर सकते हैं, इकोनॉमी पे बात कर सकते हैं, बांग्लादेश और इंडिया के ट्रेड पे बात कर सकते हैं। उनका काम नहीं चलेगा हमारे प्याज के बिना, अंडे के बिना, अदरक के बिना। आप आपको हम समझ नहीं रहे हम क्या क्या सप्लाई उनको करते हैं, उनका खाना पीना बंद हो जाएगा, ये हालत है। मैं तो अभी बड़े बड़े पिक्चर की बात कर रहे थे, अब हम छोटी छोटी बातें आपको कर रहे हैं, प्याज, अदरक, अंडा।
बिल्कुल। बिल्कुल, अंडा,
अब इन सब अगर ये नहीं जाएगा तो उनका खाना बंद हो जाएगा, ये लोग समझते नहीं हैं। अब आप ये ये जो दूसरा सवाल आपका यह था कि साहब भारत सरकार ने कोई एडिक्वेट रिस्पॉन्स नहीं किया।
हम्म, रिस्पॉन्ड नहीं किया, इतनी बड़ी इतनी बड़ी क्राइसिस में।
देखिए, हम लोग यहाँ पे बैठ के हम लोग हम लोग हम लोग इंटरनेशनल डिप्लोमेसी के जानकार नहीं हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
जितना मुझे समझ में आता है कि भारत सरकार अभी जिस जिस हिसाब किताब में है उसमें कोई नी जर्क रिएक्शन ये नहीं देना चाहते उस पर।
ठीक
अब ये वहाँ की कहते हैं साहब ये वहाँ का इंटरनल मामला है, वहाँ पे नॉर्मलसी आए, भारत सरकार ऐसा मानती है।
चाहती है।
तो मुझे लगता है कि शायद ठीक भी हो सकता है और हालात थोड़े बेहतर हों। बाकी जो लोग यहाँ, जो लोग दूस, दूसरे धर्म के जो हिंदू लोग हैं उसकी सुरक्षा रहे। और केवल इस नाम पे आप कि बाहें उमेट के साथ बिजनेस डील करेंगे, हम दोबारा से उसको रिव्यू करेंगे, उसके नाम पे आप चाहेंगे कोई और अनड्यू वेटेज लेना तो शायद वो नहीं मिलेगा।
रिव्यू करेंगे, नहीं मिलेगा। चलिए, ये क्लियर मैसेज जो है यहाँ पर इस चर्चा का जो है निचोड़ जो है वो ये निकल करके आ रहा है। अब देखना ही होगा कि इस रिव्यू में आगे क्या कुछ निकलेगा, उसका भी विश्लेषण हम करेंगे। तो आप लगातार Money9 के साथ और Money Central के साथ बने रहिए। इन सब के बीच में मोबाइल और कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स बनाने वाली कंपनी Samsung भारत में अपने करीब दस फीसद कर्मचारियों की छंटनी करने जा रही है। रिपोर्ट में सूत्रों के हवाले से ये कहा गया कि छंटनी कंपनी के मार्केटिंग, सेल्स और सपोर्ट स्टाफ में होने जा रही है। कर्मचारियों की ये छंटनी ऐसे समय पर हो रही है जब तमिलनाडु में कंपनी के प्लांट में काम करने वाले सैकड़ों कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर के विरोध कर रहे हैं। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि Samsung की तरफ से छंटनी सिर्फ भारत में नहीं बल्कि दुनिया भर में की जा रही है। सर, ये एक तो वैसे ही रोजगार की इस पे हम लगातार बातचीत करते रहते हैं, वो लगातार घटता हुआ दिखाई दे रहा है, समस्याएं बनी हुई है। अभी IT के और न्यू एज कंपनियां जो थीं उनकी छटनी से हम बाहर हो नहीं पाए। अब फिर जब Samsung जैसी कंपनी भी छटनी कर रही है, ये छटनियों का दौर वही खासतौर से प्राइवेट कंपनियों की तरफ से कब ख़त्म होता देख रहे हैं आप? ये स्लो डाउन दुनिया भर में जो इकोनॉमिक में देखने को मिल रहा है उसका असर है या कुछ और देख रहे हैं?
नहीं, आप तो बोल रहे हैं कि कब तक चलेगा।
हाँ, कब तक चलेगा?
मैं मुझे
पहले पेटीएम से शुरू हुआ, फिर IT कंपनियों ने छटनी शुरू की।
अभी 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 ठीक से शुरू नहीं हुआ है, मैं तो ये कहूँगा।
अच्छा, अरे ऐसा मत कहिए, बहुत लोग बेचारे जो है जी।
तो आप देखिएगा कि जो कंज्यूमर का जो आप, आप सेंटिमेंट देख रहे हैं, आप मोबाइल के सेल्स देखा आपने, गाड़ियों की बिक्री देख रहे हैं, ठीक उसी प्रकार से जो इलेक्ट्रॉनिक्स बना रहे हैं वो देख रहे हैं, तो कुल मिला के वहाँ पे दबाव है। सो दबाव है तो जो आप खबर आज अखबारों में हिंदुस्तान में आपने देखा कि छंटनी करने वाली, बेसिकली एक इंटरनेशनल एजेंसी ने कल खबर चलाई जिसमें उन्होंने बोला कि साहब कि हिंदुस्तान में आप देखिएगा तो अराउंड चौबीस हज़ार से थोड़ा ज़्यादा एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, उसमें से कुछ पर्टिकुलर यूनिट में इतने लोग निकाले जाएंगे, बट ये आपको नहीं पता है। जब लोग लोगों की छटनी होगी तो सभी जगह से की जाएगी। और Samsung ने डिसाइड किया कि साहब हम ग्लोबल लेवल पे छटनी करेंगे। कुल मिलाकर Samsung में आप लगाइए एक लाख सत्तर हज़ार लोग काम करते हैं पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में।
ओके,
आप यहाँ से लेके साउथ कोरिया तक, बाकी एशिया के बाकी हिस्सों में, हिंदुस्तान में जैसा कि मैंने आपको बताया चौबीस हज़ार से ज़्यादा लोग काम करते हैं। उसका भी उसमें हिसाब चल रहा है कि उसमें से कितने लोगों को निकाला जाए।
निकाला जाए,
तो आप देखिएगा कि आने वाले टाइम में Samsung के द्वारा छंटनियों के पर मुझे डर इस बात का है कि देखिए क्या होता है, हमेशा देखने को मिला है रिट्रेंचमेंट में या जब एट्रिशन होता है या जब सेंटिमेंट ख़राब होता है तो कई बार और कंपनियाँ भी इसको फॉलो करती हैं, क्योंकि आप फ्यूचर का प्रोस्पेक्ट देखते हैं आप, उसके बाद आप देखते हैं कि पोटेंशियल कितना है, इस कोई रिसेशन आ गया, स्लो डाउन है, कंज्यूमर सेंटिमेंट डाउन है, बिक्री नहीं हो रही है, सेल्स डाउन है, तो उसको कैसे किया जाए, तो उसको काउंटर करने के लिए सबसे पहला तरीका इनके पास होता है छटनी का।
बिल्कुल।
देखिए, मैं एज ए बिजनेस जर्नलिस्ट मेरा ये मानना है कि छटनी करके कंपनी को प्रॉफिट में पहुंचाना ये सबसे आसान प्रक्रिया है।
बिल्कुल।
जो भी मैंने ये देखा है अपनी ज़िंदगी में कि जो किसी जगह पे एक नया नए बॉस आए, सीईओ आया, सीएफओ आया, जो भी है, तो सबसे पहले उसने डिसाइड किया कि साहब ऐसा है कि लोगों को नौकरी से निकाला जाना चाहिए।
निकाल दो।
ये सबसे आसान तरीका है और सबसे आसान तरीका इसमें इसमें ज़्यादा टेक्निकलिटी में उलझने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और आजकल तो ज़्यादा विरोध भी नहीं होता। तो इतने लार्ज फोर्स वर्क फोर्स है एक लाख सत्तर हज़ार के आसपास, उसमें से लोग निकाले जाएंगे और बड़े पैमाने पे निकाले जाएंगे। जो हिंदुस्तान में आप तादाद देख रहे हैं ये कम है, पूरे वर्ल्ड में आपको देखने को मिलेगा।
हम्म, दुनिया भर में ज़्यादा है
बाकी इनके एडमिनिस्ट्रेटिव ब्रांचेस से लोग जा रहे हैं, टेक्निकल ब्रांचेस से जा रहे हैं साहब, इनके जो चिप बनाने वाला जो डिवीज़न है उसमें दिक्कत है, वहाँ से लोग जाएंगे। तो बड़े पैमाने पर छटनी होगी और अगर छटनी होगी तो ईश्वर न करे कि कल ये स्प्रेड होके दूसरे सेक्टर में जाए या बाकी कंपनियां और उसको फॉलो करें, वो मेरे लिए चिंता का विषय होगा ऐसा जब होगा तो।
सर। लेकिन ये ये मतलब जो है एक एक करके एक एक सेक्टर पे जो दबाव बन रहा है, पहले IT पे बना, फिर न्यू एज कंपनियों ने जितने पे पेटीएम थी, जोमेटो थी, वहाँ पर भी बड़ी छटनी हुई, उनको अपने अपने आप को मुनाफे में दिखाने के लिए उन्होंने छटनी की। तो ये जो क्या जो आप कह रहे हैं कि सबसे आसान तरीका है, ये अभी आगे आने वाले समय में आप कह रहे हैं कि अभी और सेक्टर्स में जा सकता है या अभी ये अभी ये शुरुआत है? अगर भारत में रूरल डिमांड नहीं सुधरी तो हम ये मान के चलें बाकी प्राइवेट कंपनियां भी जो है इस रवैये को और इसको अपना सकती हैं।
अभी आपने देखा कि इधर काफ़ी टाइम से जो इस तरह की कंपनियां हैं जिसमें जोमेटो हैं और बाकी जो न्यू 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 एज की कंपनियां हैं, वहाँ पे इधर से थोड़ा सा रिट्रेंचमेंट रुका है।
नायका है, न्यू एज,
उसके पहले काफ़ी टाइम तक फॉलो। अब जब इवन जैसे इकोनॉमिक डाउन डाउन टर्न है उसका एक साइकिल है, तो आप जब ऐसे निगाह डालेंगे रिट्रेंचमेंट में तो आपको तब भी पता चलेगा कि साहब एक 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 साइकिल आता रहता है। देखिए, आप जब आप जब रिक्रूटमेंट करते हैं तो बिना सोचे समझे करते हैं। आपको 200 लोग चाहिए, आप 1000 लोग लेते हैं, 1000 लोग चाहिए, आप 1500 लोग लेते हैं। थोड़े टाइम बाद आपको लगता है आपके फाइनेंशियल्स पे जब दबाव आता है, उसके बाद आप सोचते हैं कि साहब ये ज़्यादा हो गया, अब इसमें से कुछ छटनी की जाए, तब आप तब आप उसको तब कोर्स करेक्शन होता है। तो मेरे ख्याल से कई बार ये रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है, रिक्रूटमेंट की अपनी खामियां हैं, उसका भी नतीजा होती हैं।
ठीक
कई बार कई बार सच में कंपनियों के पास एल्बो रूम नहीं होता कि इतने एम्प्लॉयज़ को एब्जॉर्ब किया जाए, तो लिहाजा उसको छटनी करके उसको अपना बैलेंस करते हैं अपने फाइनेंशियल्स को।
ठीक है। इस बीच केंद्र सरकार ने चीन और वियतनाम से इंपोर्ट होने वाले स्टील पाइप्स पर एंटी सब्सिडी इंपोर्ट ड्यूटी को और पाँच साल के लिए बढ़ा दिया है। अलग अलग प्रोडक्ट्स पर यह ड्यूटी बारह फीसद से लेकर के तीस फीसद है और इसकी शुरुआत सितंबर 2019 में की गई थी। माना जा रहा है कि घरेलू स्टील इंडस्ट्री को सस्ते इंपोर्ट की मार से बचाने के लिए सरकार ने ये फैसला किया है। आ, सर, ये तरीका कितना कारगर साबित होगा और इस फैसले को किस तरीके से देख रहे हैं? राहत है भारतीय स्टील कंपनियों के लिए?
आप विपुल, अभी से चार पाँच साल पहले तक हम नेट एक्सपोर्टर होते थे स्टील में, अभी हम नेट इंपोर्टर हैं।
हम्म। बिल्कुल।
स्टील पर बहुत दबाव है। स्टील में आप छोटे छोटे कंपनियों से मिलेंगे, बोलेंगे साहब हमें बहुत दिक्कत आ रही है। जो और अभी क्या देखेंगे, जो वियतनाम के ज़रिए इन्होंने जो अभी सब ये ड्यूटी पे अभी जो एक बंदिश लगाई है, आप ये देखिएगा कि हो क्या रहा था कि ये जो हम और वियतनाम ये सब आसियान फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के हम लोग पार्ट हैं, तो इनका कहना इनका कहना है कि साहब ऐसा है कि China से जो वो रूट होके स्टील यहाँ पे आता है, ये बहुत टाइम से अभी एक डेलीगेशन मिला भारत सरकार में।
जी।
अभी आपने दो तीन हफ्ते पहले आपने देखा होगा कि स्टील सेक्रेटरी ने कहा है कि साहब हमने तो बोला है कि ड्यूटी बढ़ा देनी चाहिए, जो अभी और प्रोडक्ट अभी हैं जो China से इंपोर्ट हो रहे हैं उसमें से हमने रिकमेंड किया है, जिसमें स्टील सेक्रेटरी ने बोला कि हमने रिकमेंड किया है, स्टील मंत्री ने बोला कि हमने रिकमेंड किया है फाइनेंस मिनिस्ट्री को कि साहब ऐसा है कि स्टील पे ड्यूटी बढ़ा दी जाए।
जी।
तो स्टील पे वाकई बहुत दबाव है। आप देखेंगे यहाँ के जितने भी प्रोड्यूसर्स हैं, मझोले दर्जे के, छोटे दर्जे के, सबके ऊपर दबाव है। तो ये ये उसी का हिस्सा है। भारत सरकार ये समझती है कि ये ये उन्नीस उन्नीस दो हज़ार उन्नीस से लागू था, पाँच साल के लिए, इसको बढ़ा दिया गया है।
जी।
ये ऑलरेडी ऑलरेडी प्रभाव में है, ऑलरेडी प्रभावी है, इसको इसको बढ़ा दिया गया है, इसको एक्सटेंड कर दिया गया है।
एक्सटेंड कर दिया गया।
ये ज़रूरी है। अभी जब आप, जैसा कि हमने पहले बोला कि हम कब नेट एक्सपोर्टर से नेट इंपोर्टर बन गए हमें पता ही नहीं चला। तो स्टील एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे आपको वाकई सतर्क रहने की ज़रूरत है, नहीं तो फिर वो डंपिंग में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी और यहाँ के जो ट्रेडर हैं, जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, उनके लिए समस्या आएगी।
हम्म।
तो मुझे लगता मुझे लगता है कि ये क्योंकि देखिए हर देश के सरकार को वहाँ की जो लोकल इंडस्ट्री है उसको बचाने का हक है, तो इस देश की सरकार को भी इस लोकल इंडस्ट्री को बचाने का हक है, इसलिए ये फैसला मेरे ख्याल से to a certain extent justified है।
सपोर्ट करना, बिल्कुल। ठीक, और इसका बहुत अच्छी तरीके से शेयर बाजार ने welcome किया है। आपको बता दें कि आज मेटल पैक में काफ़ी अच्छी मजबूती देखने को मिली गुरुवार को। टाटा स्टील करीब ढाई परसेंट, जे स्टील के अंदर करीब तीन परसेंट, सेल में जो है हमने देखा पौने तीन परसेंट। इसके अलावा बाकी मेटल पैक में भी चाहे वो नालको हो, हिंडाल्को, इन सब में अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। तो एक तरीके से भारत की स्टील जो शेयर बाजार ने जो है इसका welcome किया है। यहाँ पे मेटल पैक में काफ़ी अच्छा सकारात्मक रुझान देखने को मिला। इस बीच केंद्र सरकार देश में ज़्यादा विदेशी उड़ानों को अनुमति दे सकती है। इसके लिए बायलैटरल फ्लाइट लाइन फ्लाइंग राइट्स के लिए विदेशी कंपनियों के साथ बातचीत जल्द शुरू होने की संभावना है। एविएशन मिनिस्टर के राममोहन नायडू ने इसकी जानकारी दी। इस बीच एयरलाइन कंपनी spicejet को हाईकोर्ट से राहत नहीं मिली। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि spicejet को तीन विमानों के इंजन लेजर्स को लौटाने होंगे और spicejet ने हाईकोर्ट के इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में अब चुनौती दी हुई है। आ, सर, इस पर हमने काफ़ी डिटेल में इस पहलू को लेकर के बातचीत की थी। आज कुछ नई अपडेट्स आई हैं, क्या कुछ लग रहा है इस मामले को लेकर, इस खबर को कैसे समझें हम?
नहीं, इसमें दो खबरें हैं आपके पास। एक तो spicejet के पहले spicejet पे बात कर लेते हैं। देखिए, आप लीज पे एयरक्राफ्ट लाते हैं, उसको आप सर्टन अमाउंट आप देते हैं, उसमें अगर कोई विवाद है दोनों के बीच में तो उसके पास राइट होता है कि वो साहब आपका हवाई जहाज़ लेके चला जाए।
अब इसमें ले जाए, अब ये सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, उससे ज़्यादा बड़ी खबर इस बात की है कि ऑलरेडी जो जिस spicejet को इतनी सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जिस spicejet को इतनी प्रॉब्लम आ रही हैं, उस spicejet में इसके बाद अगर इनके तीन एयरक्राफ्ट और चले जाएंगे तो इनके पास क्या रह जाएगा? इनके पास रह जाएगा अठारह। अभी इनके पास देखेंगे तो कुल मिला के बाईस है, बाईस में भी एक कम कर दीजिए, इक्कीस है कायदे से, तो उसके बाद इनके पास रह जाएंगे अठारह। तो आपके फ्लाइट के फ्लीट की जो में जो एयरक्राफ्ट है उसकी तादाद घट रही है, तो उसकी तादाद घट रही है, इसका मतलब आपका स्ट्रेंथ घट रहा है, फ्लाइटें कैंसिल होंगी, पुरानी टिकटें कैंसिल होगी, आप ज़्यादा सर्विस नहीं कर पाएंगे, आपके डेस्टिनेशंस कम हो जाएंगे। तो कुल मिला के अच्छी खबर तो spicejet के लिए नहीं है।
नहीं,
और मुझे इस बात आ, मैंने नहीं देखा, बट मुझे लगता है कि शायद spicejet के शेयर पे भी फ़र्क पड़ा होगा इस खबर का, जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, क्योंकि ये ख़राब खबर है एक्चुअली कंपनी के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
दूसरी जो इससे जुड़ी दूसरा दूसरा सवाल क्या था आपका?
दूसरा सवाल ये था कि अब ये जो कल से बातचीत चल रही है कि विदेशी एयरलाइंस को जो है भारत के अंदर उड़ाने की मजबूती मंजूरी मिलेगी।
हम्म हाँ, इसको इसको फिर मैं आपको एक बार ले चलता हूँ उस तरफ जो जो, जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी है। सो जो बायलैटरल जब बायलैटरल राइट्स की जब बात करते हैं तो बेसिकली आप समझिए कि ये लेन देन होता है दूसरे देशों के साथ कि उसमें चार चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। सबसे पहला तो कि किसी देश से कितनी एयरक्राफ्ट आपके यहाँ आएंगी और कितनी एयरक्राफ्ट यहाँ से जाएंगी, कितनी फ्लाइटें आएंगी, कितनी फ्लाइटें जाएंगी, कितने शहरों को आएंगी, कितने शहरों को जाएंगी, कौन सी फ्लाइट एयरक्राफ्ट टाइप, बोइंग मान लीजिए सेवन थ्री सेवन टू हंड्रेड, तो कौन सी एयरक्राफ्ट टाइप आएंगी वो और कि, कौन सी एयरक्राफ्ट टाइप जाएंगी, कौन सी कितनी सीटें आएंगी और कितनी सीटें जाएंगी। सिर्फ देखिए जो सिविल एविएशन पॉलिसी 2016 के तहत अभी आ, आप देखेंगे, जैसे पहला इससे पहले जो एक मेजर बायलैटरल हुए वो हमारा हमारा और यूएई का बड़ा बायलैटरल पे बहुत हंगामा हुआ। तब एतिहाद, फिर मैं आपको जो एतिहाद वाली बात बोल रहा हूँ जिसने शेयर खरीदे थे जेट एयरवेज में, उस समय तो हमारे और यूएई के बीच काफ़ी बायलैटरल्स को लेकर बड़ी बातें, उसमें काफ़ी लेन देन हुआ। वहाँ पे पूरा एग्जॉस्टेड है, लगभग लगभग जितनी हमें फ़्लाइटें आते हैं ले जाते हैं वो लगभग बराबर है। जब 80 परसेंट आप कर रहे हैं तो 80 परसेंट जितने आपको राइट्स मिला हुआ है उसमें से 80 परसेंट अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो माना जाता है कि ठीक ठाक है। जैसे अभी जो बायलैटरल्स की बात चल रही है, अभी लगेगा इसमें वक्त, इस ध्यान से सुन लीजिएगा, अभी लगेगा इसमें वक्त, ये इतनी आसानी से नहीं होगा, ये लंबी प्रक्रिया है, बातचीत चलती है, कई राउंड की बातचीत होगी तब जाके इस पर फाइनल होगा। अब इसमें मैं कोई टाइम लाइन आपको नहीं दे सकता, बट इसमें महीनों लगेंगे। अभी अभी बायलैटरल राइट्स में चार देशों को प्रमुखता मिली हुई है।
जी।
यूएई से बात चल रही है, ये फिर उसके बाद जापान है, फिर उसके बाद जापान के बाद वियतनाम है। वियतनाम में हम सिंगापुर से हम लोग बिल्कुल चौका ब्लॉक हैं। अभी बराबर बराबर हम लोग इस्तेमाल करते हैं। वियतनाम में है कि वो लोग ज़्यादा फ्लाइटें हमारे से ऑपरेट कर रहे हैं, हम नहीं ऑपरेट कर रहे हैं। ये इंपॉर्टेंट क्यों है ये मैं आपको बताता हूँ। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि देखा जाता है कि आपने राइट्स तो दे दिया विदेशी कंपनी को, उन्होंने आपको नहीं दिया। हम हमारे हमें हमें अगर वो दे भी देंगे तो हमारे पास एयरलाइंस इतनी नहीं है, उनके पास एयरक्राफ्ट्स नहीं है, उनके पास इतने डेस्टिनेशंस नहीं है, तो हम अभी नुकसान में रहेंगे। तो मेरा ये मानना है कि इस वक्त भारत सरकार चाहेगी कि वो जब तक यहाँ की एयरलाइंस बड़ी हेल्दी ना हो जाए, रोबस्ट ना हो जाए ग्रोथ, तब तक बायलैटरल्स देने में यहाँ की सरकार बहुत कंजर्वेटिव है, ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा,
नहीं पॉसिबल हो पाएगा। चलिए, इस बीच देश में इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने FAME योजना की जगह नई योजना को मंजूरी दे दी है। नई योजना का नाम पीएम ई ड्राइव योजना रखा गया है। केंद्र सरकार का हेवी इंडस्ट्री मंत्रालय इस योजना को लागू करेगा। योजना के लिए कुल दस हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। इसमें से तीन हज़ार छः सौ उनासी करोड़ रुपए की सब्सिडी शामिल है। इस योजना के तहत देश में करीब 25 लाख इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स, तीन लाख से ज़्यादा थ्री व्हीलर्स और चौदह हज़ार से ज़्यादा इलेक्ट्रिक बसों के निर्माण को सहायता दी जाएगी। सर, ईवी पर सरकार का फोकस बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और अब ये योजना का नाम बदलना क्या ई वाहनों को और ज़्यादा सुचारू रूप से करने
देखिए, इसमें जो योजना का नाम आप कुछ भी कर लीजिए, आप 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 इंटेंशन आपका देखा जाता है, आपका इंटेंशन क्या है और उसके बाद इंटेंशन के बाद जो स्कीम है उसके सेलियंट फीचर्स क्या हैं। जैसे ई कूपन देने की बात चल रही है, तो आप देखिए भारत सरकार को है कि साहब हमें पोल्यूशन को हासिल करने के लिए क्लाइमेट चेंज के हिसाब से जो हमने वादा किया उसके हिसाब से जिस तरह से स्कोप है यहाँ पे, जिस तरह से कंपनियाँ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के सेक्टर में आ रहे हैं, उस तरह से जो योजना चल रही थी, जो FAME टू जिसकी बात करें जो मार्च में एक्सपायर हो गया था, उसके बाद चार महीने के लिए उन्होंने एक, एक छोटा सा एक टेम्प्रेरी जैसा स्कीम लाया, अब इसको परमानेंट एक नए फीचर्स के साथ लाए हैं। तो इससे इससे एक तो जो ये हासिल करना चाहते हैं वो इनको इनको लगेगा और लॉन्ग टर्म में ये फ़ायदा करेगा मेरे ख्याल से। और इलेक्ट्रिक जो व्हीकल्स हैं उसके इस्तेमाल को इनकरेज करेंगे। और ये सरकार जो है, सरकार का जो ये ड्रीम है कि साहब हम उसमें और ज़्यादा से ज़्यादा काबिलियत हासिल करें, उसमें इससे ज़्यादा मदद मिलेगी इस नई स्कीम से।
बिल्कुल, और लगातार कहा भी जा रहा है कि जितनी ज़्यादा हो सके पेट्रोल डीजल पे अगर हमारे आयात पर जो है निर्भरता थोड़ी कम होगी तो सरकार के लिए भी, सरकार के विदेशी जो पूंजी है उसको बचाने में भी काफ़ी मदद मिलेगी। पवन जी, समय की कमी है, आज की चर्चा को यहीं पर रोकना पड़ेगा और बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तमाम खबरों का बहुत सटीक और विस्तारपूर्वक विश्लेषण आज आपने किया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो चलिए फिर आज के इस कार्यक्रम को यहीं पर समाप्त करते हैं। आपकी जो भी टिप्पणी हो, सुझाव हो, वो हमें आप कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। Money9 को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो Money9 के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Money9 के साथ लगातार बने रहिए और फिलहाल के लिए मुझको इजाज़त दे दीजिए। नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये कंगो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।